हेलो दोस्तों, हमारे YouTube channel First Sight Education पे आप सभी का स्वागत है। सबसे पहले तो भाई हमारे साथियों और विद्यार्थियों को भी राम राम। दोस्तों आज का हमारा टॉपिक रहेगा हरियाणा बजट भाई, हरियाणा बजट 2021 और 22 भाई। सबसे पहली बात आती है कि भाई हरियाणा का बजट जो 2021 और 22 का कब पेश किया गया, तो भाई आप सभी जानते हैं कल ही पेश किया गया है। क्या है भाई? 12 मार्च भाई। 12 मार्च का क्या महत्व है ये भी बताएंगे। 12 मार्च 2021 को बजट पेश किया गया भाई। किसके द्वारा पेश किया गया भाई? मनोहर लाल खट्टर ने बतौर वित्त मंत्री के तौर पर इसको पेश किया है भाई। दोस्तों अब चलते हैं भाई एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। अब चलते हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कि एग्जाम में बजट का क्या महत्व है और बजट से कैसे कैसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो भाई आज की क्लास में हम डिस्कस करेंगे सबसे पहली बात कि बजट क्या है भाई। सबसे पहली बात बजट क्या है और बजट की बात संविधान में कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत हुई है। इसके साथ साथ में राज्य के बजट की बात संविधान में कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत हुई है, तो भाई दो आर्टिकल साथ में पढ़ेंगे भाई, जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही महत्वपूर्ण है। फिर आते हैं हरियाणा के ऊपर भाई, जैसे राज्य के बजट के आर्टिकल की बात हुई, उसके बाद चलेंगे कि भाई हरियाणा का बजट, हरियाणा का बजट किसने पेश किया, कुल बजट कितना है भाई, इसके साथ में Capital expenditures कितना है भाई, Revenue expenditure कितना है 2021 और 22 के लिए, और रेवेन्यू डेफिसिट यानी कि राजकोषीय घाटा कितना है, राजकोषीय घाटा कितना है। इसके साथ साथ में कुछ आंकड़े डिस्कस करेंगे कि भाई किस विभाग को कितना पैसा मिला भाई, किस विभाग को कितना पैसा मिला, और इसके साथ में कुछ इंपॉर्टेंट स्कीम जो कि नई लागू की गई है, जो कि एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो इन सभी को बिल्कुल भाई विस्तार से पढ़ेंगे भाई। चलो भाई आज की क्लास की शुरुआत करते हैं। तो भाई हरियाणा का बजट जो 2021 और 22 का जो पेश किया गया है, कब पेश किया गया है, तो आप याद रखेंगे 12 मार्च 2021 को पेश किया गया है। किसने पेश किया है भाई? मनोहर लाल खट्टर ने पेश किया है। अब बात आती है कि भाई बजट क्या है, बजट क्या है भाई? तो बजट क्या होता है भाई, जो कि वार्षिक अनुमान लगाया जाता है कि भाई इस साल हमारा कितना पैसा खर्च होगा और कितनी हमारी इनकम होगी, उसके वार्षिक अनुमान को यानी कि annual estimate of the income and expenditure को क्या बोलते हैं? बजट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? बजट बोलते हैं। अब बात चलते हैं भाई संविधान में चलते हैं। अब संविधान के कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत बजट की बात हुई है? दोस्तों बजट नहीं लिखा हुआ संविधान में, संविधान में लिखा गया है एनुअल फाइनेंशियल रिपोर्ट, ठीक है, यानी कि एनुअल यानी कि वार्षिक वित्तीय विवरण, वार्षिक वित्तीय विवरण लिखा हुआ है, ठीक है, तो आप ये याद रखें भाई। अब आर्टिकल की बात करते हैं तो भाई चलते हैं भाई संविधान में आर्टिकल, बिल्कुल भाई साथ साथ में नोट कीजिए भाई। बजट को हम डायरेक्ट इस तरीके से नहीं पढ़ाएंगे कि भाई बजट किस विभाग को कितना पैसा मिला है, हम बिल्कुल यानी कि विस्तार से आपको पढ़ाएंगे कि भाई आर्टिकल कौन कौन से आर्टिकल के तहत इसकी पहले बात हुई है। तो आर्टिकल 112 पे चलते हैं भाई। आर्टिकल 112 के ऊपर चलते हैं तो किसकी बात हुई है? बजट की बात हुई है, बजट की बात हुई है, पूरे देश के ऊपर बजट की बात हुई है कि जो कि किसके अंदर भाई, संसद के अंदर रखा जाता है भाई उसकी।
तो भाई आर्टिकल क्या लिखा गया है भाई इसमें? एनुअल फिनेंशियल। हम भाई नहीं लिखेंगे भाई, बजट नहीं लिखेंगे, क्योंकि आपके संविधान में एनुअल फिनेंशियल लिखा हुआ है भाई, एनुअल फिनेंशियल स्टेटमेंट भाई। एनुअल फिनेंशियल स्टेटमेंट की बात संविधान में कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत हुई है? तो आर्टिकल 212 यानी कि अनुच्छेद एक सौ, एक सौ बारह भाई, 112 के तहत हुई है। इसके बाद चलते हैं भाई स्टेट के ऊपर, क्योंकि हमें तो हरियाणा पढ़ना है भाई। तो स्टेट में तो राज्य बजट पेश करेंगे, इसकी बात संविधान में कहीं पे हुई है? हाँ भाई हुई है। कौन से आर्टिकल के तहत? तो आर्टिकल याद रखेंगे भाई आर्टिकल 202 भाई, आर्टिकल 202 के तहत राज्यों की एनुअल फाइनेंशियल रिपोर्ट की रिपोर्ट यानी कि स्टेटमेंट की बात हुई है। तो भाई सबसे पहला क्वेश्चन क्या है कि बजट क्या है भाई? तो एनुअल एस्टिमेट है भाई, एक्सपेंडिचर और इनकम का क्या एनुअल एस्टिमेट है। दूसरी बात, संविधान में कौन सा आर्टिकल है भाई? आर्टिकल 112 एनुअल फाइनेंशियल 112 है भाई, 112 एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट। इसके बाद में आर्टिकल 202 भाई, आर्टिकल क्या है भाई 202, जिसमें राज्यों के बजट करने पेश करने की बात हुई है। 212 बार बार हम इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि 212 क्या है भाई, हमारी एक धारा थी भाई 212, यानी कि आप बताएं कि स्टेट इलेक्शन कमीशन के अपॉइंटमेंट की बात हुई थी भाई, ठीक है। तो भाई ये हुए हमारे यानी कि बजट के बारे में। अब हम चलते हैं स्टेट के ऊपर भाई, स्टेट के ऊपर चलते हैं, हरियाणा का हम पढ़ेंगे भाई। तो हरियाणा में सबसे पहली बात है कि भाई बजट पेश किसने किया, तो मनोहर लाल खट्टर ने पेश किया है। दूसरी बार इस बजट को पेश किया गया है। पिछले जो वित्त मंत्री कौन थे भाई, कैप्टन अभिमन्यु थे, वो क्या करते थे, वो बजट को पेश करते थे भाई, ठीक है भाई। अब बात आती है भाई एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से पूछा जाएगा कुल बजट कितना है भाई, कुल बजट कितना है, तो हम बताएंगे कि एक लाख पिचपन हजार छह सौ पैंतालीस करोड़ रुपए है भाई। कितना है भाई, एक लाख पिचपन हजार छह सौ पैंतालीस करोड़ रुपए है भाई, करोड़। इसका स्क्रीनशॉट लेंगे भाई आप थोड़ी देर में, जो कि तेरह परसेंट ज्यादा है, जो पिछले वर्ष से, पिछले वर्ष से कितना परसेंट है, तेरह परसेंट ज्यादा है। और पिछले वर्ष हमारा बजट कितना था भाई, एक लाख सैंतीस हजार सात सौ अड़तीस करोड़ रुपए था भाई, एक लाख सैंतीस हजार आठ सौ सात सौ अड़तीस करोड़ रुपए था भाई, ठीक है। साथ साथ में नोट करेंगे भाई। ये बजट से डायरेक्ट बजट पूछा जाता है कि इक्कीस बाईस के लिए बजट क्या है। लेकिन दोस्तों और थोड़ा सा आगे की तरफ चलते हैं कि डायरेक्ट बजट ही जरूरी नहीं है। बजट किस तरीके के, कि ये जो पैसा ही है एक्सपेंडिचर किया जाएगा, वह किया जाएगा, लगाया जाएगा भाई। अब बात आती है कि भाई इसमें दो प्रकार के एक्सपेंडिचर होते हैं, एक होता है Capital एक्सपेंडिचर और एक होता है Revenue expenditure. याद रखें भाई, बिल्कुल ध्यान से सुने, कितने प्रकार के एक्सपेंडिचर होंगे भाई इसमें, दो प्रकार के, एक होगा Capital एक्सपेंडिचर, एक होगा Revenue expenditure, यानी कि पूंजीगत व्यय और राजस्व व्यय। अब आपके दिमाग में ये पॉइंट होगा कि इन दोनों में डिफरेंस क्या है भाई। तो भाई Capital एक्सपेंडिचर या पूंजीगत व्यय उसको बोलते हैं कि जो कि लॉन्ग टर्म के लिए लगाया जाता है। लॉन्ग टर्म के लिए जो पैसा लगाया जाता है उसको क्या बोलते हैं, उस पैसे को क्या बोलते हैं, Capital एक्सपेंडिचर। जैसे कि भाई कोई हमें क्या है कि सड़क बनवानी है, रोड बनवानी है भाई, तो ये तो है नहीं कि भाई 21 से 22 तक यानी कि ये भाई काम खत्म हो जाएगा, रोड भी खत्म हो जाएगी, ऐसा नहीं है। रोड यानी कि लंबे टाइम के लिए बनवाई जाती है कि उस पूंजी का लंबे टाइम टाइम तक हमें फायदा मिले भाई। तो इसमें है कि भाई जो लंबे टाइम तक जो पूंजी व्यय की जाएगी वो कितनी है भाई, वो अड़तीस हजार सात सौ अट्ठारह करोड़ रुपए है। या फिर इसमें और क्या हो सकते हैं कि किसी चीज में जैसे बिल्डिंग में कोई सुधार करना है भाई, कोई सुधार करना है जो पीछे से कुछ आ रहा है, जैसे कि सड़क है, सड़क के अंदर सुधार करना है, दोबारा से बनवाना है, इस तरीके के बहुत ज्यादा यानी कि कार्य होते हैं, वो किसके अंतर्गत आते हैं, Capital expenditures के अंतर्गत आते हैं। याद रखेंगे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से अड़तीस हजार सात सौ अठारह करोड़ रुपए क्या है, Capital expenditures यानी कि पूंजीगत व्यय है। बिल्कुल अलग तरीके से, से बजट पढ़ाया जाएगा भाई। और आने वाले टाइम में भाई ये होगा कि जैसे बजट तो बहुत बड़ा है भाई, तो हम क्या करेंगे, एक या डेढ़ घंटे की क्लास लेके आएंगे और उसमें यानी कि बिल्कुल ए टू जेड जितनी भी स्कीम है उन सबको पढ़ाएंगे। आज तो थोड़ा मोटा मोटा हम ऊपर से पढ़ा रहे हैं, ठीक है। इसके बाद है भाई Revenue expenditure. Revenue expenditure में क्या है कि भाई डेली ऑपरेशन, ये इस एक साल में कितने भी जो ऑपरेशन होंगे जहां पे पैसा खर्च किया जाएगा उन सबसे रिलेटेड जो पैसा लगेगा उसको क्या बोलते हैं, Revenue expenditure, जो एक साल के अंदर ही हो जाएगा भाई। Daily day to day operation प्रशासनिक कार्यों के लिए पैसा लगता रहता है, उसके लिए बात हुई है। एक लाख सोलह हजार नौ सौ सत्ताईस करोड़ रुपए, दोनों को ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा भाई, एक पिचपन चार छह सौ पैंतालीस आ जाएगा। कहीं पे चार सौ पैंसठ भी लिखा हुआ है भाई, आप कहीं पे सर्च करेंगे तो भाई वो ठीक नहीं है, ये बिल्कुल रिपोर्ट से निकाला गया है, रिपोर्ट से निकाला गया है। एक, एक पिचपन छह सौ पैंतालीस करोड़ रुपए है। इसके बाद आगे चलते हैं भाई, बिल्कुल इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई आपके एग्जाम पॉइंट। जब भी आपका भाई क्या है कि अपने इंडिया का भी बजट आता है ना, तब भी आप यानी कि ये जरूर याद रखें भाई उसका रेवेन्यू डेफिशिएट कितना है। ये जीके का बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है भाई, ठीक है। और ये करंट का है भाई। तो अब राजस्व घाटा किसका भी, स्टेट का हम चेक करते हैं इस बजट में कितना पेश हुआ। आप इंडिया का भी जरूर याद रखें भाई। रेवेन्यू डेफिशिएट क्या होता है कि भाई हमारा एनुअल एस्टिमेट है, जैसे कि भाई हमारी जो कमाई है और जो हम खर्चा कर रहे हैं रिवेन्यू की टर्म में, राजस्व की कितनी कमाई है और जितना हम खर्चा कर रहे हैं, दोनों के डिफरेंस को क्या कहते हैं, रेवेन्यू डेफिशिएट कहते हैं। क्या कहते हैं भाई, रेवेन्यू डेफिशिएट का इतना घाटा भाई हमारी, इतनी इतना हमें राजस्व से मिला और हमें खर्च इतना करना है भाई। अब हमें कम मिलेगा और हम ज्यादा खर्च करेंगे तो भाई दोनों के बीच में डिफरेंस आ जाएगा। जितना पैसा हमारे पास आएगा उतना ही खर्च कर देंगे तो क्या है कि रेवेन्यू डेफिशिएट जीरो है भाई, समझ रहे हैं। तो क्या है कि भी सरकार को क्या है कि सरकार के पास अब की बार भी पैसा नहीं आया कोरोना के टाइम में, हर बार यानी कि डेफिशिएट बढ़ता जाता है, लेकिन अब की बार कुछ ज्यादा ही बढ़ गया भाई। पहले कुछ बीस हजार करोड़ के आसपास था, अब की बार भाई उनतीस हजार एक सौ तिरानवे करोड़ है भाई, उनतीस हजार एक सौ तिरानवे करोड़, यानी कि सरकार के पास इनकम नहीं हुई, सरकार को खर्चा जरूर करना है लेकिन इनकम कम हुई है। तो उसके चक्कर में भाई क्या हुआ कि भाई ये रेवेन्यू डेफिशिएट अब की बार बहुत ज्यादा इंक्रीज हो गया। कितना है भाई, उनतीस हजार एक सौ तिरानवे करोड़, लेकिन पेपर में क्या आएगा, तीन पॉइंट दो नौ परसेंट, तीन पॉइंट दो नौ percent of the GSDP. GDP जानते हैं सकल घरेलू उत्पाद, यानी कि सब चीजों को मिला के जो पैसा आता है। तो यहाँ राज्य में जो सब चीज सब जो इनकम होती है उसी के हिसाब से जीडीपी भी किसी दिन अच्छे से पढ़ाएंगे भाई, ठीक है।
तो ये हो गया भाई तीन पॉइंट दो नौ परसेंट। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई। आर्टिकल 112 में एनुअल फाइनेंशियल रिपोर्ट बजट की बात हुई है, देश के बजट की बात हुई है। 202 में राज्यों के बजट की बात हुई है। कुल बजट एक पिचपन छह सौ पैंतालीस करोड़ रुपए है, तेरह परसेंट ज्यादा है। पिछली बार एक सैंतीस सात सौ अड़तीस करोड़ रुपए था। पूंजीगत व्यय क्या है कि भाई अड़तीस हजार सात सौ अठारह करोड़ रुपए है भाई। राजस्व व्यय कितना है भाई एक सोलह नौ सौ सत्ताईस है और राजस्व घाटा उनतीस हजार एक सौ तिरानवे करोड़ रुपए, जो कि तीन पॉइंट दो नौ परसेंट ऑफ the GSDP है भाई। ठीक है भाई, तो ये तो हमने डिस्कस किया। चलो आगे की तरफ बढ़ते हैं, किस विभाग को कितना पैसा दिया गया है, किस विभाग को कितना पैसा दिया गया। दोस्तों जुड़े रहे हैं, बिल्कुल इस तरीके से कराएंगे कि आपके एग्जाम में अगर क्वेश्चन आएगा तो इसी तरीके से आएगा भाई। ठीक है, चलो भाई कुछ और आंकड़े देखते हैं भाई। देखिए भाई क्या दिया हुआ है। इसके बाद शिक्षा के ऊपर बात करते हैं भाई। शिक्षा को कितना बजट दिया गया है भाई अठारह हजार चार सौ दस, यानी कि एजुकेशन के ऊपर भाई अठारह हजार चार सौ दस करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। खेती के ऊपर कितना खर्च किया जाएगा भाई इकसठ सौ दस करोड़ रुपए भाई। इकसठ सौ दस करोड़ रुपए किसके लिए रखे गए हैं, खेती के लिए रखे गए हैं। और स्वास्थ्य के लिए भाई सतहत्तर सौ इकतीस यानी कि सात हजार सात सौ इकतीस करोड़ रुपए रखे गए हैं। दोस्तों अगर देखा जाए तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भाई आप केवल तीन ही याद रखें, केवल तीन के ऊपर याद रखें, जो मेजर मेजर चीजें होती हैं उनको याद रखें भाई, शिक्षा के ऊपर, खेती के ऊपर और स्वास्थ्य के ऊपर भाई। इनके जो आपको सबसे ज्यादा तो खेती के ऊपर याद रखो भाई। खेती के ऊपर कितना बजट दिया गया है तो छह हजार एक सौ दस करोड़ रुपए दिया गया है, क्योंकि आपका क्या है कि एग्जाम में Hssc के जितने भी एग्जाम है खेती से ज्यादा बजट पूछे जाते हैं भाई। ठीक है, शिक्षा के ऊपर आप याद रखिए अठारह हजार चार सौ दस करोड़ रुपए, खेती के ऊपर भाई इकसठ सौ दस करोड़ रुपए, स्वास्थ्य के ऊपर सतहत्तर सौ इकतीस करोड़ रुपए का खर्च किया जाएगा। ठीक है, इसके बाद भाई राजस्व विभाग, राजस्व विभाग के लिए रखा गया है पंद्रह सौ सतासी करोड़ रुपए, पुलिस के लिए पांच हजार सात सौ उन्यासी है, परिवहन के लिए चौबीस सौ आठ है, श्रम रोजगार के लिए अठारह सौ तेईस रुपए है ना, अठारह सौ तेईस करोड़ रुपए है भाई। यहाँ पे रुपए में बात नहीं हो रही, केवल करोड़ में बात हो रही है भाई, केवल करोड़ में बात हो रही है। देखिए भाई सभी डाटा याद नहीं हो सकते, आप एक बार नजर डाल लीजिए, सभी डाटा याद नहीं हो सकते, इसलिए केवल तीन मेजर डाटा याद करेंगे, शिक्षा के ऊपर, खेती के ऊपर और स्वास्थ्य के ऊपर भाई। ठीक है, और देख लीजिए भाई जन स्वास्थ्य और अभियांत्रिकी यानी कि चौंतीस सौ दो करोड़ रुपए फिल्म सिटी के लिए क्या हुआ है, कितने रुपए दिए गए हैं भाई, पचास करोड़ रुपए दिए गए हैं। बहुत कम बजट रखा गया है फिल्म सिटी के लिए। देखिए भाई इसमें आप तीन याद रखेंगे। खेती में बात करते हैं तो खेती में कृषि कल्याण के लिए कितना बजट रखा गया है भाई, उनतीस सौ अट्ठानवे करोड़ रुपए रखा गया है भाई। बागवानी के लिए भी चार सौ अट्ठानवे करोड़ रुपए रखा गया है। पशुपालन के लिए बारह सौ पच्चीस करोड़ रुपए रखा गया है और सिंचाई के लिए पांच हजार इक्यासी करोड़ रुपए रखा गया है। दोस्तों जैसे कि आपका अभी एग्जाम जो है कॉमन एग्जाम है, तो भाई उसमें देखिए नहरी पटवारी में सिंचाई से रिलेटेड बात होगी तो सिंचाई का बजट जरूर याद रखें भाई। सिंचाई का जो बजट कितना है, पांच हजार इक्यासी करोड़ रुपए है भाई। और ये मत सोचिए कि और जो हरियाणा पुलिस की तैयारी कर रहे हैं भाई उनको सिंचाई, भाई देख जो मेन मेन जो इंपॉर्टेंट है वो आपको याद रखने हैं सब। जैसे जो पुलिस की तैयारी कर रहे हैं भाई वो याद रखें भाई पुलिस का यानी कि पांच हजार सात सौ उन्यासी करोड़ रुपए दिया गया है भाई। नहरी पटवारी के लिए भाई सिंचाई का याद रखें भाई पाँच हज़ार इक्यासी भाई, और कृषि के लिए तो कृषि तो सभी में आता ही है, तो छह हज़ार एक सौ दस करोड़ रुपए, केवल इतना ही याद रखना है। ज़्यादा आप करेंगे तो भाई ये भी आप भूल जाएंगे और वो भी आपको याद नहीं रहेगा। हमें क्या करना है, हमें कम पढ़ना है लेकिन अच्छे से पढ़ना है, कम पढ़ना है अच्छे से पढ़ना है, वही आपको फायदा देगा भाई। ज़्यादा हम पढ़ लेंगे, जैसे कि छः सात बुक अगर हम पढ़ेंगे तो हमें कुछ याद नहीं रहेगा। एक किताब पढ़नी है चार बार पढ़नी है, एक किताब पढ़नी है चार बार पढ़नी है, वो ज़्यादा बेनिफिशियल आपको रहेगी भाई, ठीक है। तो ये भाई आपके क्या हैं, ये आपके दिए गए हैं भाई बजट से रिलेटेड डाटा दिए गए हैं भाई, बजट से रिलेटेड डाटा दिए गए हैं। इसके बाद कुछ योजनाएं हैं भाई, योजनाओं के बारे में बात कर लेते हैं। तो भाई इसमें केवल आप इतना ही याद रखें, याद रखें आर्टिकल 112 Annual financial रिपोर्ट यानी कि बजट की बात हुई है। आर्टिकल 202 किसकी बात हुई है भाई, स्टेट में बात हुई है, राज्य के बजट की बात हुई है संविधान में भाई, ठीक है। इसके बाद मनोहर लाल खट्टर ने पेश किया और बजट कितना है ये सब चीजें आप याद रखेंगे भाई। और इसके साथ में भाई केवल तीन ये याद रखेंगे। इसके अलावा जो हरियाणा पुलिस की तैयारी कर रहे हैं पुलिस वाले अपना बजट याद रखें भाई, और सिंचाई वाले अपना बजट याद रखें। और ये पशुपालन, ये कृषि के अंदर ये भाई पंचायती राज जो भी है, यानी कि जो भी तैयारी आप कर रहे हैं आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। एक से दो क्वेश्चन आएंगे भाई, एक से दो क्वेश्चन आएंगे बजट के ऊपर। क्या पता क्वेश्चन ना भी आए कि ये डाटे ना पूछे जाएं, डायरेक्ट पूछ लिया जाए कि बजट की बात कहां पे हुई है। इसके साथ में कुछ योजनाएं हैं भाई, हर बजट कुछ योजनाएं लेके आता है, तो वो योजनाएं हमें पढ़नी है भाई। देखिए भाई एक बहुत ही महत्वपूर्ण योजना लेके आई है भाई सरकार। सरकार कौन सी योजना लेके आई है, अंत्योदय उत्थान अभियान भाई। अंत्योदय उत्थान अभियान सबसे पहली बात होगी कि भाई ये योजना कब आई है भाई, तो ये बजट में आई है भाई। तो तारीख अगर पूछ ली जाए तो कब होगी भाई, 12 मार्च 2021। 12 मार्च 2021 को कौन सी योजना आई है, अंत्योदय उत्थान योजना भाई। योजनाओं की बात कर लेते हैं भाई। अंत्योदय, अंत्योदय उत्थान योजना ज्यादा नहीं पढ़ेंगे भाई इसमें भी कि भाई इतनी टर्म अगर हमें पढ़नी है तो इतना हम नहीं पढ़ेंगे, केवल जो इंपॉर्टेंट है, सबसे इंपॉर्टेंट तो यही है भाई अंत्योदय उत्थान योजना कब आई है भाई, तो 12 मार्च 2021 को आई है। 2021 को कौन सी योजना आई है भाई, अंत्योदय उत्थान अभियान। इसके साथ में क्या होगा कि भाई एक लाख, एक लाख गरीब लोगों का चयन किया जाएगा, एक लाख यानी कि निर्धन, निर्धन लोगों का चयन किया जाएगा जिनकी इनकम भाई एक लाख अस्सी हजार से कम है और जिनकी जो जमीन है वो पांच एकड़ भाई। अब आ जाओ भाई पटवारी में, पांच एकड़ क्या होते हैं, कितने मरले होते हैं, सब पढ़ाए थे ना। तो वो क्या है कि पांच एकड़ में कितने कितने कनाल हुए भाई, एक किले में कितने कनाल हैं, आठ कनाल हैं। तो पांच किले में यानी कि ये भी कह सकते हैं कि जिसकी चालीस कनाल से कम जमीन है और एक लाख अस्सी हजार से कम इनकम है। इस तरीके से वे रिलेट कीजिए, दोनों चीजें याद हो जाएंगी।
तो उसको क्या किया जाएगा भाई, उनको अंत्योदय उत्थान अभियान के तहत क्या किया जाएगा, उनको सेलेक्ट किया जाएगा, उनकी परिवार पहचान आईडी है उससे उनको सेलेक्ट किया जाएगा और उनके ऊपर काम किया जाएगा कि वो भाई गरीबी रेखा से ऊपर आए भाई, गरीबी रेखा से ऊपर आए। हर साल क्या होगा, एक लाख लोगों को चुना जाएगा, अगर वो एक बार ऊपर आ गए तो फिर एक लाख लोगों को चुना जाएगा। और 2025 तक मनोहर लाल खट्टर के द्वारा घोषणा घोषणा की गई है कि अगर इसी इसी तरीके से हम चलते रहे तो 2025 तक कोई भी गरीबी रेखा के नीचे नहीं रहेगा। थोड़ा सा मजाक है लेकिन चलता है इतना तो ठीक है कि ये योजनाएं देखिए मजाक इस तरीके से नहीं करें कि हम बजट का मजाक उड़ा रहे हैं, हम ये कह रहे हैं कि भाई देखिए ये योजनाएं आप सभी लोग भी जानते हैं कि योजनाएं बहुत बनती हैं, लेकिन अगर ग्राउंड लेवल के ऊपर बात करें केवल योजनाएं कागजों में रह जाती हैं, कई बार ग्राउंड लेवल पे नहीं आ पाती। लेकिन हम क्या है, हम तो हमें तो एग्जाम देना है, तो एग्जाम में क्या है कि भाई ये चीज़ पूछी जाएंगी तो हमें सरकार के साथ ही अपने विचार मिलाने पड़ेंगे भाई, ठीक है। तो क्या है कि भाई 2025 तक सभी लोगों को यानी कि गरीबी से मुक्त करने का यानी कि प्लान है, जो कि ऐसा पॉसिबल है, ऐसा तो 50 साल तक भी, क्योंकि अगर करना चाहे तो कर सकते हैं, लेकिन मनसा कुछ और हो जाती है कई बार, ठीक है। चलो भाई इससे आगे की तरफ बढ़ते हैं। इसके बाद तो ये याद रखें भाई अंत्योदय उत्थान योजना भाई कब है, बजट में लागू की गई है। इसके बाद भाई बुढ़ापा पेंशन आ जाओ भाई, बुढ़ापा पेंशन की बात हो रही है तो आजकल तो बुढ़ापा पेंशन को कम किया जा रहा है भाई, लेकिन बजट में क्या किया गया है कि बाईस सौ पचास रुपये से बाईस सौ पचास रुपये से पच्चीस सौ रुपये कर दी गई है भाई। पच्चीस सौ रुपये यानी कि बुढ़ापा पेंशन क्या हो जाएगी, लागू हो जाएगी। लेकिन ऐसा नहीं है कि इसका बजट बढ़ा दिया गया है, बस क्या किया गया है कि भाई कुछ जो करेक्शन की गई है कि भाई जिन जो लोग योग्य हैं पेंशन के भाई उन्हीं को दी जाएगी, और इसके तहत कुछ लोगों की पेंशन कट जाएगी और कुछ लोगों को ढाई सौ रुपये बढ़ा के यानी कि बजट ज़्यादा नहीं होगा भाई, ठीक है भाई। तो ये कहा गया है। इसके बाद में मुख्यमंत्री परिवार समृद्धि योजना भी है भाई, ये पहले से भी है, एक लाख अस्सी हज़ार से इनकम कम है और पाँच एकड़ से कम अगर किसी की ज़मीन है तो भाई उसके लिए बजट रखा गया है भाई दस हज़ार सात सौ अट्ठानवे करोड़ रुपए, दस हज़ार सात सौ अट्ठानवे करोड़ रुपए रखा गया है भाई। किसके लिए बजट रखा गया है? मुख्यमंत्री, ध्यान से देखिए भाई इनको, मुख्यमंत्री परिवार समृद्धि योजना। और जो दोस्त नए आए हैं भाई उनको बता देते हैं भाई आपको पंचायती राज की धाराएं और इसके साथ साथ में भाई जितने भी आपके यानी कि एकड़ है, जो भी मरला है, मुस्तलील है, खरबा है, मुरब्बा है, खतौनी नंबर है, इन सब से रिलेटेड जो लैंड रिकॉर्ड के पटवारी हैं, इसके साथ में नहरी पटवारी से रिलेटेड जो सिंचाई के बारे में हम बात करेंगे जो कि पाँच हज़ार इक्यासी करोड़ का बजट आया है, इन सब के बारे में बात करें। आपको कहीं पे जाने की जरूरत नहीं है, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वीडियो के लिंक आपको मिल जाएंगे। नहरी पटवारी की क्लास ही बहुत ही जल्द स्टार्ट होंगी। आज नई चीज़ आई है तो वही करंट अफेयर डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है।
दस हज़ार सात सौ अठानवे करोड़ रुपए का भी बजट है भाई किसके लिए, मुख्यमंत्री परिवार समृद्धि योजना के लिए भाई। इसके साथ भाई बागबानी के लिए बात की थी, बागबानी के बजट के बारे में भी बताया था। इसमें कहा गया है कि भाई पिंजौर में, पिंजौर में आप सभी लोग जाते हैं, सेब मंडी, सेब मंडी विकसित की जा रही है। सोनीपत में मसाला मंडी विकसित की जा रही है। गुड़गांव में पुष्प मंडी, पुष्प मंडी विकसित की जा रही है। और गन्नौर में भाई, गन्नौर कहाँ पे है भाई, सोनीपत में है। तो सोनीपत में क्या है कि भाई जो सोनीपत से है भाई वो कमेंट करके बताएं भाई क्या नाम है, कौन कौन सोनीपत से है। गन्नौर में भाई, गन्नौर में 545 भूमि एकड़ पर क्या की जाई है, जा रही है, अंतर्राष्ट्रीय बागबानी मंडी को, को विकसित किया जा रहा है भाई। तो ये पहले से विकसित की जा रही है भाई, इनको बताया गया है भाई मनोहर लाल खट्टर ने। इसके साथ में भाई एक और है कि भाई अनुसूचित जाति के लोग हैं जो कि मुकदमे से रिलेटेड है भाई। पहले वो मुकदमा करते थे कि उनके पास जैसे कि भाई आपको किसी चीज़ के लिए, जैसे आपकी ज़मीन के ऊपर कब्जा कर लिया, मतलब कोई भी आपको अगर मुकदमा करना है तो उसके लिए आपके पास पैसे नहीं होते, तो सरकार उसके लिए पैसा मुहैया कराती है अनुसूचित जाति के लोगों को। तो वो पहले ग्यारह हज़ार रुपये दिए जाते थे, अब भाई बाईस हज़ार रुपये कर दिए गए हैं, ग्यारह से बाईस कर दिए गए हैं, ये आप याद रखें भाई। इसके साथ में कहा गया कि भाई पाँच हज़ार चौरासी आंकड़ा ठीक है भाई, थोड़ा सा पाँच हज़ार इक्यासी, देखिए थोड़ा सा आंकड़ा दोस्तों ये आप प्रॉपर वे से न जाएं, जब आपकी बिल्कुल रिपोर्ट आ जाएगी, बिल्कुल सही रिपोर्ट आ जाएगी, उसी टाइम पे आप आंकड़ों पे विश्वास करें। अब ये है कि भी मोटे मोटे आप आंकड़े देखें भाई, ये मोटे मोटे आंकड़े दिए हुए हैं, कहीं पे भी आप कहीं पे भी नेट के ऊपर भी सर्च करेंगे तो डाटे अलग अलग मिलेंगे, कहीं पे कुछ लिखा मिलेगा, कहीं पे कुछ लिखा मिलेगा, आपको लगेगा हमने तो ये पढ़ा था। अब बात में आती है कि भाई एक रिपोर्ट होती है, बाद में एक बजट की रिपोर्ट होती है, वो आपके टेलीग्राम के लिंक के ऊपर डाल दी जाएगी, उसमें से डाटा मैच कर लेना। हम जो डाटा एक क्लास और होगी हमारी, उसके अंदर भाई बिल्कुल सही डाटे, अब भी सही डाटे हैं जहां तक है, अब भी सही डाटे हैं, लेकिन क्या होता है कि कई बार आपको इन्फॉर्मेशन थोड़ी सी गलत दे दी जाती है, तो उसके चक्कर में थोड़ा सा डाटा चेंज हो सकता है, लेकिन हमारे डाटे चेंज नहीं होंगे, हमारे जो डाटे दिए गए हैं वो बिल्कुल सही है भाई, ठीक है, और सही रहेंगे, और साथ में हम भाई प्रूफ के साथ दिखाएंगे भाई आपको, ठीक है। इसके साथ में क्या था भाई, पाँच हजार चौरासी भाई, ये पाँच हजार चौरासी है भाई गांव है, इनके अंदर भाई गांव के अंदर भाई चौबीस घंटे बिजली पहुंचा दी गई है भाई, चौबीस घंटे बिजली आ गई भाई, क्या नाम है, चौबीस घंटे बिजली पहुंचा दी गई है भाई, ये भाई डॉक्यूमेंट के अंदर दिया हुआ है, ठीक है। ग्राउंड पे सच्चाई कुछ और भी हो भाई, कुछ पता नहीं होता, ठीक है। इसके साथ में कहा गया है भाई किसानों की आय दुगनी की जाएगी भाई, ये तो हर बार होता ही है, किसानों की आय आय को दुगनी करने का प्लान है, क्योंकि सबसे ज़्यादा क्या है भाई किसान है, तो किसानों के बारे में सोचना पड़ेगा। अब आय दुगनी कैसे होगी, जहां तक हमारे हरियाणा के किसानों को लग नहीं रहा कि भाई ऐसा होगा, जिस तरीके से प्रोटेस्ट चल रही है भाई, आप सभी लोग भी भाई किसानों का साथ दें भाई इस मामले में, ठीक है। जब किसानों को, को खुद नहीं लग रहा कि भाई हमारा फ़ायदा हो रहा है तो फिर क्या बताएं भाई, कुछ नहीं कह सकते। सरकार को लगता है बिना मांगे चीज़ दे दो भाई, ठीक है, कोई नहीं, हमें एग्जाम के ऊपर ज़्यादा ध्यान देना है भाई, ठीक है। 12 मार्च को बजट पेश किया गया भाई। इसके बाद साथ में गन्नौर में हो गया भाई, पाँच हज़ार चौरासी गाँव हो गए, कंप्लीट हो गया भाई जहाँ तक है। फिल्म सिटी भाई, फिल्म सिटी के बारे में भी 50 करोड़ रुपए दिए गए हैं। पिंजौर व गुरुग्राम को फिल्म सिटी के तौर पे विकसित किया जाएगा भाई, पिंजौर और गुरुग्राम को फिल्म सिटी के रूप में विकसित किया जाएगा, ये बात हुई है भाई, ठीक है। और इसके साथ में है भाई मुख्यमंत्री परिवार समृद्धि योजना दस हज़ार सात सौ अट्ठानवे हो गया भाई, यानी कि कंप्लीट हो गया भाई, ठीक है। तो भाई ये हमने क्या किया, ये बजट की हमने बात की है। तो इसमें भाई कुछ इंपॉर्टेंट योजनाएं, अंत्योदय उत्थान अभियान है 12 मार्च 2021। वैसे बताने को तो बहुत चीज़ें हैं भाई बजट के बारे में, तो उसमें क्या हो जाएगी कि जैसे कि भाई मनोहर लाल खट्टर ने 2-3 घंटे में जो बजट पेश किया, हमें भी 2-3 घंटे में करना पड़ेगा, लेकिन इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बातें ऊपर ऊपर से आपकी हो गई हैं, एग्जाम से आना होगा यहीं से आ जाएगा भाई। और उस तरीके से अगर आप चाहते हैं कि भाई पूरा बजट ही बताया जाए, एक एक लाइन पढ़ के बताई जाए, तो वो भी हम बहुत जल्द आपके एग्जाम से पहले आपको बजट की एक कॉपी या फिर एक क्लास और लेके भाई, जिसमें एक घंटे के अंदर नई नई योजनाओं को करा देंगे भाई, ठीक है। उम्मीद करते हैं आप सभी को ये पॉइंट क्लियर हुए होंगे। आर्टिकल 112 और आर्टिकल 202 को मत भूलना भाई, ठीक है। वो जो हमने कहा था कि भाई डेफिशिएंट घाटा है कितना भाई, 3.29% है भाई सकल घरेलू उत्पाद, राज्य सकल घरेलू उत्पाद का जीएसडीपी का है भाई, ठीक है। एक वो डाटा याद रखेंगे भाई, और बजट का भी, बजट का भी डिवीजन याद रखेंगे, रेवेन्यू और Capital एक्सपेंडिचर में क्या होगा, बिल्कुल अच्छे से भाई कॉपी के अंदर लिख लीजिए, एग्जाम आएगा क्या पता ऐसे का ऐसा क्वेश्चन उठा के दे दिया जाए। हमने जो पढ़ाया है वो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ाया है, अब डायरेक्ट हम ये नहीं बताएंगे कि भाई आपको इतना फायदा हो रहा है, कृषि को इतना फायदा हो रहा है, हम केवल एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू पे कंसंट्रेट करेंगे भाई, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के ऊपर कंसंट्रेट करेंगे और उसी के हिसाब से क्वेश्चन बनाएंगे। ये आर्टिकल हमने इसीलिए उठाए हैं और आर्टिकल के ऊपर भी यानी कि कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल हैं वो आपकी क्लासेज में करा दिए जाएंगे। जो दोस्त नए आए हैं भाई चैनल से जुड़े भाई, Haryana Panchayati Raj की धाराएं, लैंड रिकॉर्ड और इसके साथ में नहरी पटवारी का जो स्पेशल स्पेसिफिक जो सब्जेक्ट से जो क्वेश्चन आएंगे आपके एग्जाम में, चाहे वो आप किसी भी चीज का लगा लीजिए भाई, आपका हरियाणा पुलिस, पटवारी, जिस चीज से रिलेटेड है वो सभी आपको कराया जाएगा भाई, वो सभी आपको कराया जाएगा। चैनल से जुड़े क्योंकि उसी से क्या होगा, नोटिफिकेशन आपके पास टाइम टू टाइम पहुंचेगी। चलो भाई अगली क्लास में मिलते हैं, तब तक धन्यवाद।